सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका कार यूनिवर्सिटी की एक नई वीडियो में। आज आपके सामने है न्यू विटारा ब्रेजा का ZXI वेरिएंट और ये वेरिएंट क्यों वैल्यू फॉर मनी बन जाता है, ये मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो फ्रंट में आप देख पाओगे, यहाँ पर हमें फ्रंट में टॉप मॉडल वाला ही लुक मिल रहा है, ग्रिल बम्पर वैसा ही सेम टू सेम मिल रहा है, हेडलाइट्स भी एलईडी वाली मिल रही है, dual barrel LED headlamp setup with DRLs है। और बम्पर भी आप देख सकते हो, फॉग लैम्प्स नहीं है, वो आप एक्सेसरीज लगा सकते हो बाद में, लेकिन साइड में अलॉय व्हील्स भी देख सकते हो। यहाँ पर हमें टॉप मॉडल वाली अलॉय व्हील्स नहीं मिलते, लेकिन ज़रूर अलॉय व्हील्स मिल रहे हैं ब्लैक कलर में। यहाँ पर 215 60 आर सोलह की प्रोफाइल है इनकी। और यहाँ पर क्लाइडिंग आप देख सकते हो, ब्लैक कलर की पूरी क्लाइडिंग मिल जाती है along the all vehicle. Rear में हमें डिस्क ब्रेक्स नहीं मिलते, ड्रम ब्रेक्स रियर में, और फ्रंट में हमें डिस्क ब्रेक्स मिल जाते हैं। और ये देखने में ब्लैक कलर के अलॉय व्हील्स बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। और ये ZXI dual tone model है, तो ऊपर वाला जो हिस्सा है वो डुअल टोन मतलब ब्लैक कलर का है इस कलर के साथ। तो और भी हम भी इसका इंडिकेटर के साथ है, टर्न इंडिकेटर है इस पर एलईडी में। और आप देख सकते हो ये भी ग्लॉसी ब्लैक कलर का है। यहाँ पर भी फ्लोटिंग रूफ इफेक्ट दिया गया है जो कि पूरा ब्लैक में है, आप देख सकते हो। ऊपर सिल्वर कलर की roof rails and shark fin antenna मिल जाता है। और इसमें एक और खासियत है, यहाँ पर सनरूफ मिल रही है हमें ZXI वेरिएंट से ही, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पर आप देख सकते हो, मतलब ये इसीलिए वैल्यू फॉर मनी बन जाती है। यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर भी है, मतलब ये पुश बटन स्टार्ट स्टॉप के साथ आती है। तो अंदर भी आप देख सकते हो, यहाँ पर भी ड्यूअल टोन कलर में हमें इंटीरियर देखने को मिल जाता है। ब्लैक एंड ब्राउन कलर का यहाँ पर कॉफ़ी ब्राउन कलर इसे बोल सकते हो आप, वो कलर हमें यहाँ पर मिल रहा है। इसकी एक बार रियर प्रोफाइल भी देख लो, जिसके लोग दीवाने हैं। यह है इसकी रियर प्रोफाइल। यहाँ पर स्मार्ट हाइब्रिड की बैजिंग है, ये थोड़ी बहुत स्मार्ट हाइब्रिड भी है। और ये है इसकी एलईडी टेल लाइट सेटअप, बीच में ब्रेजा लिखा गया है स्पेस देके और सुजुकी का लोगो, उसी के साथ वाइपर, डिफॉगर्स मिल जाते हैं, स्पॉइलर भी मिल जाता है, shark fin antenna and stop lamp भी यहाँ पर मौजूद है। उसी के साथ रियर बम्पर आप देख सकते हो पार्किंग सेंसर के साथ है एंड रिफ्लेक्टर्स इस पे मौजूद है। उसके साथ आप नीचे देख पाओगे सिल्वर कलर में इसकी स्किड प्लेट्स में। चलिए देखते हैं इसका इंटीरियर। तो यह है इसका फ्रंट डोर। यहाँ पर अभी आप देख सकते हो टॉप मॉडल वाला ही सेम डोर यहाँ पर मिल जाता है, कोई भी इसमें एडिशनल नहीं मिलता टॉप मॉडल में। बस यहाँ पर हमें स्पीकर मिल जाता है, बॉटल होल्डर यहाँ पर है, थोड़ा बहुत स्पेस है, चारों पावर विंडो के कंट्रोल से एक ऑटो फंक्शन के साथ है। और यहाँ पर विंडोज़ लॉक के लिए बटन और अनलॉक लॉक के लिए ये सेंट्रल लॉक बटन मिल जाता है। ओ आर एम कंट्रोल के लिए ये नॉब मिल जाता है और ये इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल भी है, तो इसका बटन यहाँ पर मिल जाता है। ये है ट्विटर और ये डोर ओपनर है सिल्वर कलर में, इसी के साथ सिल्वर एलिमेंट भी है यहाँ पर मौजूद, आप देख पाओगे। यहाँ पर स्कफ प्लेट नहीं है, लेकिन यहाँ पर push start stop button, traction control का button and idle start stop का बटन यहाँ पर मिल जाता है। ट्रैक्शन कंट्रोल का ये बटन है, आइडल स्टार्ट स्टॉप का ये, और ये हेडलाइट लेवलिंग के लिए दिया गया है स्विच है। और सीट्स भी एक बार इसकी देख लो, यहाँ पर हाइट एडजस्टमेंट मिल जाती है हमें ड्राइवर साइड सीट में, height adjustable driver side seat है।
उसी के साथ ये जो सीट कवर है ये एज एन एक्सेसरीज कस्टमर ने लगवाए है, ये आ, हमारे गाड़ी के साथ नहीं आते। तो फैब्रिक सीट्स यहाँ पर मिल जाती है हमें। और नीचे भी आप देख पाओगे A B C pedals and dead pedal यहाँ पर मौजूद है। मैटिंग भी इसके एज एन एक्सेसरीज ली गई है। ये बोनेट ओपन करने के लिए एंड फ्यूल कैप ओपन करने के लिए यहाँ पर स्विच दिए गए हैं। और यहाँ पर एसी वेंट्स भी आप देख लो, सिल्वर कलर की बॉर्डर के साथ है और यहाँ पर कॉफ़ी ब्राउन कलर का यूज़ किया गया है। चलिए डोर बंद कर लेते हैं इसका और आपको दिखा दे इसका डैशबोर्ड का डिज़ाइन। यह है इसकी स्टीयरिंग व्हील। यहाँ पर हमें स्क्रीन के रिलेटेड सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं। बीच में सुजुकी का लोगो एंड इस साइड हमें क्रूज कंट्रोल मिल जाता है जेड एक्स आई वेरिएंट से ही। और ये डी कट में है स्टीयरिंग व्हील। यहाँ पर कॉल के लिए बटन्स मिल जाते हैं, कॉल उठाने के लिए और कट करने के लिए। तो स्टीयरिंग एडजस्टमेंट देखते हैं। टॉप मॉडल में तो दोनों एडजस्टमेंट आते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ टिल्ट एडजस्टमेंट मिल जाती है। टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट इस वाले मॉडल में हमें, इस वेरिएंट में हमें अवेलेबल नहीं है। तो देख पाओगे आप, बस एक दो जो फीचर है, जो फीचर ज़्यादा काम के नहीं है वो इसमें नहीं मिल रहे। यहाँ पर हेडलाइट के लिए स्विच है और आप देख पाओगे यहाँ पर हमें की डिटेक्शन दिखा रहा है और इस साइड आप देख पाओगे पूरा इसका स्क्रीन मिल रहा है। ये जो नया वाला टच स्क्रीन आया है वो नहीं है, ये पुराने ब्रेजा में जो आता था वही टच स्क्रीन यहाँ पर मिल जाता है। ये हज़ार्ड का बटन यहाँ पर मिल जाता है। उसी के साथ यहाँ पर ऑटोमेटिक एसी मिल जाता है। Single zone automatic climate control AC है ये। यहाँ पर five speed manual transmission gear box है, ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन इसमें अवेलेबल है। और नीचे भी आप देख पाओगे फ़ोन रखने के लिए जगह मिल जाती है यहाँ पर। एंड इस साइड हमें स्टोरेज है थोड़ी सी, यहाँ पर हमें स्टोरेज मिल जाती है मोबाइल रखने के लिए और 12 वोल्ट का सॉकेट यहाँ पर दिया गया है। उसी के साथ साइड बाय साइड हमें यूएसबी आउटलेट मिल जाता है स्क्रीन के लिए। तो यहाँ पर मोबाइल चार्जिंग करने के लिए यूएसबी आउटलेट नहीं है, लेकिन 12 वोल्ट का सॉकेट दिया गया है मोबाइल चार्जिंग के लिए। तो आप देख पाओगे यहाँ पर सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं। एसी वेंट यहाँ पर है, ब्राउन कलर का यहाँ पर फिनिशिंग है पूरा। उसी के साथ ग्लो बॉक्स आप देख पाओगे, कूल्ड नहीं है ये, टॉप मॉडल में कूल्ड ग्लो बॉक्स आता है। और ऊपर भी आप देख पाओगे इस साइड भी हमें ट्विटर मिल जाता है। टोटल चार स्पीकर एंड दो ट्विटर्स इसमें मिल जाते हैं। ये मैनुअल आईआरवीएम है, ये सनग्लास होल्डर यहाँ पर है, दो लाइट्स मिल जाती है येलो कलर की। एंड एडिशनल क्या है तो वो है सनरूफ। ZXI मॉडल में सनरूफ आना, मतलब सेकंड टॉप मॉडल में सनरूफ आना, ये एक बहुत बड़ी बात है। नहीं तो बाकी कंपनियां टॉप मॉडल में ही खाली सनरूफ देती है। यहाँ पर लाइट के साथ हमें मिरर मिल जाता है। ये यहाँ पर आप देख पाओगे लाइट्स एंड मिरर अवेलेबल है। एंड यहाँ पर हुक्स है, हैंडल्स अवेलेबल है चारों डोर पे, मतलब ड्राइवर साइड नहीं है, तीन हैंडल्स तो अवेलेबल है। और ये सीट कवर जो है वो कस्टमर ने लगवाए थे। यहाँ पर हैंड ब्रेक मिल जाता है, दो कप होल्डर्स यहाँ पर मिल जाते हैं बीच में।
हैंडरेस्ट यहाँ पर मौजूद नहीं है, वो टॉप मॉडल में ही आता है सिर्फ जेड एक्स आई प्लस में। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी आप देख सकते हो 220 की टॉप स्पीड मार्किंग है यहाँ पर, 8000 की RPM marking and coolant temperature और फ्यूल गेज भी एनालॉग में दिए गए हैं। बीच में हमें एमआईडी स्क्रीन मिल जाती है छोटी सी, जहाँ पर आप सारे इन्फॉर्मेशन देख पाओगे। यहाँ पर मैन्युअली हमें इसकी हेडलाइट मिल जाती है और मैन्युअली ही इसके वाइपर्स मिल जाते हैं। ऑटोमेटिक हेडलैम्प नहीं मिलते और ऑटोमेटिक वाइपर्स भी इसमें मौजूद नहीं है, सब मैनुअल है। और उसी के साथ आप देख पाओगे यहाँ पर पूरी इसकी डोर ओपनिंग भी 80% हो जाती है। और ये है इसका रियर डोर। वैसे ही फ्रंट डोर की तरह यहाँ पर भी डुअल टोन फिनिशिंग यहाँ पर हमें मिल जाती है। सिल्वर कलर में यहाँ पर डोर ओपनर है एंड ये यहाँ पर स्विच मिल जाता है लॉक अनलॉक के लिए। पावर विंडो का control and coffee brown colour का यूज़ फैब्रिक में यहाँ किया गया है और ये सॉफ्ट टच में है, पूरा फैब्रिक है। और नीचे बॉटल होल्डर के साथ स्पीकर मिल जाता है, पीछे कोई ट्विटर्स नहीं मिलते, स्पीकर मौजूद है। और ये इसकी सेकेंड रो सीट्स पीछे वाली, आगे की सीट जो है ड्राइवर साइड वो मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट की है। उसके साथ आप देख पाओगे यहाँ पर मुझे कितना लेग स्पेस मिल रहा है, तो वो भी अच्छा खासा मिल जा रहा है। और स्पेशल क्या है तो वो है बीच में हमें दो एसी वेंट्स मिल रहे हैं अब की बार, और ये इस तरह से एडजस्ट हो जाते हैं। और यहाँ पर भी आप देख पाओगे हमें आर्म रेस्ट मिल रहा है और इसके अंदर दो कप होल्डर्स भी है। ये सीट कवर लगाए गए हैं, इसके वजह से ये कप होल्डर्स हाइड हो गए हैं, तो ये तो कट करके देना चाहिए था कंपनी को। और दो हेडरेस्ट है वो एडजस्टेबल मिल जाते हैं हमें, और लाइट हमें पीछे मिल जाती है, मतलब ये पार्सल ट्रे के ऊपर है। ये मुझे कुछ समझ में नहीं आया, पैसेंजर साइड के ऊपर देनी चाहिए थी, लेकिन ये पैसेंजर साइड के पीछे दी गई है, तो ये कुछ अलग होगा कंपनी का, मुझे पता नहीं। और एसी वेंट्स के नीचे ही हमें 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है, आप देख पाओगे मोबाइल चार्जिंग के लिए रियर में भी पॉइंट दिया गया है। तो चलिए इसका बूट ओपन करके आपको दिखाता हूँ मैं। बूट ओपन करने के लिए हमें यहाँ पर आगे से ओपन कर सकते हो आप, नहीं तो पीछे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन दिया गया है, वहाँ से भी आप बूट ओपन कर पाओगे। तो चलिए फ्यूल कैप और बूट दोनों ओपन कर लेते हैं। तो पहले तो आपको मैं दिखा दूँ इसका बूट, तो यहाँ से ओपन करते हैं इसे। 328 लीटर का बूट स्पेस हमें ब्रेजा में मिल जाता है नई वाली, तो आप देख पाओगे अच्छा खासा स्पेस यहाँ पर लाइट्स के साथ मिल रहा है। लाइट है यहाँ पर, आप देख पाओगे। एक मिनट में टॉर्च लगा देता हूँ आपके लिए। तो यहाँ पर आप देख पाओगे हुक भी यहाँ पर अवेलेबल है एंड लाइट्स भी अवेलेबल है। और इस साइड मतलब लाइट्स एक ही साइड मिल जाती है, उसी के साथ पार्सल ट्रे हमें डेडिकेटेड है। चलिए इसे बंद कर लेते हैं और दिखाता हूँ मैं आपको इसका फ्यूल कैप। तो यहाँ पर आप देख पाओगे इस साइड लेफ्ट साइड हमें फ्यूल कैप मिल जाता है, सिर्फ पेट्रोल इंजन के साथ आती है ये। तो इसमें हमें 48 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाता है पेट्रोल का। तो इसका बोनेट ओपन कर लेते हैं। तो हमें इसमें मिलता है 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन जो प्रोड्यूस करता है 102 bhp and 136 Nm torque. Company इसमें लगभग 19 के एम का माइलेज क्लेम करती है, लेकिन यह एक्चुअल में आपको 16-17 की माइलेज दे देगी हाईवे एंड सिटी कंडीशंस में मिक्स। उसी के साथ इसमें A B S, E B D traction control, ISOFIX child seat mounts, E S P, इस तरह के सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं। विद ड्यूअल एयरबैग्स भी है ये, तो सेफ्टी के हिसाब से भी ये फोर स्टार रेटेड है। और आप देख पाओगे इसका स्मार्ट हेडलाइट सेटअप भी मैं आपको दिखाता हूँ ऑन करके, बहुत ही अच्छा हेडलाइट सेटअप आता है। इस सेगमेंट में सबसे ज़्यादा हेडलाइट सेटअप अच्छा किसका है तो वो इस गाड़ी का है। चलिए इसे ऑन करके दिखाता हूँ मैं। आप देख पाओगे बहुत ही ब्राइट है ये, दिन में अभी जला के दिखा रहा हूँ मैं आपको, फिर भी ये शो हो रहा है कि ये कितना पावरफुल है। उसी के साथ डीआरएल का डिज़ाइन भी आप देख पाओगे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत इसके डीआरएल्स है। और ये टर्न इंडिकेटर है इसके यहाँ पर आप देख पाओगे फुल्ली एलईडी में है इसके टर्न इंडिकेटर्स भी। कई कंपनियां हेडलाइट जो है वो एलईडी दे देती है, लेकिन जो इंडिकेटर है वो हेलोजन में रहता है बल्ब के साथ, लेकिन यहाँ पर ऐसा दिया गया नहीं है। यहाँ पर एलईडी में ही हमें इसका टर्न इंडिकेटर मिल जाता है। रियर का भी आप देख लो एक बार डिज़ाइन, इसकी टेल लाइट का बहुत ही शानदार जलती है ये, ऑलवेज ऑन मोड में रहती है रात में, और जब भी आप ब्रेक दबाओगे तो ये ज़्यादा ब्राइट हो जाती है। उसी के साथ स्टॉप लैम्प भी एक्टिव हो जाता है।